नमस्कार, आप देख रहे हैं Akhbar Jagat. भारतीय जनता पार्टी के varist neta और पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली का सड़सठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया। आपको बता दें कि जेटली लंबे समय से बीमार चल रहे थे। पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली का शनिवार को delhi के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी AMS में निधन हो गया। AMS ने एक बयान जारी किया है और उसमें कहा है कि वे बेहद दुख के साथ सूचित कर रहे हैं कि 24 अगस्त को बारह बजकर सात मिनट पर माननीय सांसद अरुण जेटली अब हमारे बीच नहीं रहे। अरुण जेटली को 9 अगस्त को AMS में भर्ती कराया गया था। AMS के वरिष्ठ डॉक्टर उनका इलाज कर रहे थे। आज ही अरुण जेटली से मिलने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर harshwardhan AMS पहुंचे थे। अरुण जेटली के निधन की खबर सुनने के बाद गृह मंत्री amit shah हैदराबाद से वापस लौट रहे हैं। अरुण जेटली को 9 अगस्त को AMS में भर्ती कराया गया था। तब पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली को सांस लेने में परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। इसके बाद उन्हें AMS में भर्ती कराया गया। इसी साल मई महीने में अरुण जेटली की किडनी ट्रांसप्लांट भी की गई थी। जेटली का सॉफ्ट टिश्यू कैंसर का इलाज चल रहा था। वे इस बीमारी के इलाज के लिए 13 जनवरी को nuyork चले गए थे और फरवरी में वापस लौटे थे। जेटली ने अमेरिका से इलाज कराकर लौटने के बाद एक ट्वीट भी किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि मैं घर आकर खुश हूँ। जेटली ने अप्रैल 2018 में दफ्तर जाना बंद कर दिया था। 14 मई 2018 को AMS में ही जेटली का किडनी ट्रांसप्लांट भी हुआ था। वे डायबिटीज से भी पीड़ित थे। सितंबर 2014 में वजन बढ़ने की वजह से जेटली की बैरियाट्रिक सर्जरी भी करवाई गई थी। रिपोर्ट Akhbar Jagat.